आज़का हमारा topic of discussion है SQL में alter करना, SQL alter table statement, तो SQL में किसी table को हम alter कैसे करेंगे, यह देखेंगे, तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह जो alter है, यह DDL, DDL, Data Definition Language Command है, मतब बहुत सारी होती हैं, आपको पता होगा, DML, DDL, DCL, DCL, तो DDL, मतब डेटा Definition, जब हम table के structure की बात करते हैं, तो that is DDL, और इसकी एक separate video में आपको बना के दिखाऊंगा, बना दोंगा, ताकि आपको बिल्कुल समझ में आज़ए, तो for a timing आप यह मान के चली कि alter क्या है, DDL कमाड है, अच्छा, अब alter करता क्या है, SQL alter statement, let's see, the alter table statement is used to add, delete और modify, अगर हम यह अपने table में add करना है, delete करना है, या modify करना है, किसको column को, column को add करना है, column को delete करना है, या column को modify करना है, किस table में, existing table में, तो हम लोग किसका काम करेंगे, alter table command का, ठीक है, आगे चलते हैं, अब the alter table statement is also used to add and drop various constraints on existing table, अगर हमारे table पे कुछ constraints लगे, अब constraint क्या क्या हो सकते, primary की, मारलो हमारे table पे primary की लगा हुआ है, और उस primary की को हटाना है, तो हम अटा सकते हैं, मारलो हमारे table में primary की नहीं लगा है, और primary की लगाना है, तो भी हम alter से लगा सकते हैं, तो हटा भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, alter table, add column सबसे पहले रखेंगे, alter से अब add कैसे करते हैं, किसी column को, to add column in a table, we use following syntax, syntax क्या है, alter table, फिर table का नाम, फिर add, add use करेंगे आप, add, फिर column का नाम, ठीक है, किस column को आपको add करना हो, उसका data type, ठीक है चलो, example देखलो, तो example कह रहा है, कि the following SQL adds an address, column, to employ new table, ये मेरे पास employ new table है, इस employ new table पे address नाम का column नहीं है, और मुझे add करना है, तो मैं क्या लिखूँँगा, alter table, employ new, add, important, किसको add करना है, address को, उसका data type क्या है, वेर कैप, और size कितना 25, जैसे मैं ये command रंग करूँगा, तो दे multiple सी चीज़ है, कोई बहुत बढ़ी चीज़ नहीं, आओ देखो, alter से और क्या कर सकते है, alter से modify भी कर सकते है, किसी column को, अभी हमने add देखा है, तो command क्या है, alter table, table name, save, बस add क्या लगा देया, modify, तो modify, किसको modify करना है, column name को, जो मेरा column ने, अग्जिस्टिंग है, उसको करना है और उसका data type, उसका data type क्या, फिला, देखते हैं, syntax, देखो, यह बड़ा प्यारा है, the following SQL, modify address, column, to employ new, अब हम address column हमने जोड तो लिया, लेकिन जोडने के बाद मुझे लगा है, असको change करना चाहिए, तो क्या करें, हम modify करना चाहिए, तो पहले example क्या करें, alter table, employ new, यहां तक हम जानते हैं, modify, add, modify, address, किसको modify करना, address को, क्या करना है, where care, अभी तक सेम है, लेकिन अंदर देखो, पहले हमने size 25 दिया था, 255 दे रहे, तो हमें लगा यार, नहीं size बढ़ाना चाहिए, तो what I'll do, अगर मालो value, बड़ी value, accept ही नहीं कर रहा, तो बड़ी value, accept ही नहीं कर रहा, 25 से जाधा values है, और 255 तक जा रही, तो what I'll write, modify, fine, अब दूसरा देखो, alter table, employ new, modify, मुझे लगा यार, address का जाना, data type, where care, नहीं होना चाहिए, number होना चाहिए, तो मालो मेरे address is 1, 2, 3, 4 format में है, तो फिर आप number ले लेंगे, fine, तो इसके लिए आपको क्या use करना पढ़ेगा, modify, आगे बढ़ते हैं, और सबसे important अब आता है, alter के मद्च से आप table के column को drop भी कर सकते हैं, suppose करो आपने table में column, आपके table में कुछ column है, जिसको आपको नहीं चाहिए, you don't want that columns, तो आप क्या करो, आप उन columns को drop करो, आप drop करने के लिए आपको क्या लगाना पढ़ेगा, drop statement लगान syntax use करेंगे, alter table table name यहां तक बस drop आजा गया, drop और यह सबसे important है, drop के समय में आपको column explicitly use करना पढ़ेगा, drop, column, column name, अगर अभी तक आपने दिखा होगा, कि हमने जब add किया, तब भी हमने column का use नहीं किया, column keyword का, और जब हमने modify किया, तब भी column का use नहीं किया, लेकिन अगर क्या मैं लेकूंगा, मैं लेकूंगा, alter table, employ new, और, sorry, add नहीं है, यह गलती से लेक गया, excuse me, drop, alter table, employ new, drop, column, और कौन से column को करना है, मुझे address को drop करना है, जैसे ही मैं यह execute करूंगा, तो देखो, आपका address क्या होगा, drop हो गया, clear, तो अब यह तो हो गई, theoretical बात है, आओ इसको practical run कर आके देखते हैं, चलो मैं इसको run कर आके देखता हूं, आपको कैसा देखता है, तो मैंने यह खोल रखा है, अपना Oracle 10G, मैं इस 10G को run कर आके देखाता हूं, तो सबसे पहले आप देखो, मेरे पास employee new नाम का एक table बना हुआ है, fine, और अगर मैंने उसका description देखा, description आप आपको पता है, DHC command, तो मैंने देखा कि मेरे table में सिर्फ दो ही column है, employee ID और name, चलो अब मुझे क्या करना है, एक और column जोड़ना है, उस column का नाम क्या है, address, तो वही command करते हैं, जो हमने देखा, तो क्या लिखेंगे है, alter table, table का नाम क्या है, EMPLOY underscore new, ठीक है, alter table, table name, add, add, फिर column का नाम, किस column को आपको add करना, A, D, D, R, E, W, address, और उसका data type, where care, और उसका size, size क्या मालो मैंने दे दिया, 25, फिलाल ये दे दिया, और इसको run करा है, तो मेरा देखो, table altered हो गया, अब ज़रा हम description देखें, तो देखा आपने, पहले हमारे description में क्या था, हमारे description में सिर्फ द इस 25 ले लिए ना, ये कम ले लिया, इसको बढ़ा देते हैं, 35 कर देते हैं, तो मैं क्या करूँगा, alter table, table name, add की जगा हम क्या लिखोंगा, modify, modify, बस, और अब जो size है, इसमें 25 की जगा हम क्या लिखो, 35, अब जैसी करोगे, तो आप फिल से description देख लो, तो आप देखो, description मे अब जो size है, पहले size कितना था, where care 25, अब address का size कितना होगे, 35, ठीक है, एक चीज़ और, अगर मैं चलो, data type ही बदलना चाहता हूँ, तो वो भी कर सकता हूँ, तो क्या लिखोंगा, alter table, table name, modify, column का नाम, और इसका data type पूरा ही change करना चाहता हूँ, तो मैं लिख दूँगा, int, इस से क्या होगा, देखो आप, table alter होगा, मतलब data type ही change होगा, देख लो आप, पहले data type क्या था, सबसे पहले अगर हमने use क्या था, तो data type क्या था, where care था, और अब data type क्या है, number है, तो हम modify से data type भी change कर सकते हैं, और size भी change कर सकते हैं, और finally last बचता है, drop, अब drop कैसे करेंगे, म लिखा हुआ है, alter table, table ने, drop, modify की जगा यूज़ करेंगे, drop, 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 column, c, o, l, u, m, n, explicitly, use करना है, और किस column को करना, उसका नाव, और उसका data type देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, अब जैसे ही आप enter करेंगे, तो देखें, table altered हो गया, मतलब table मेरा alter हो चुका है, मतलब कोई ज description देखो, जो address नाम का column पहले था, अब वो address नाम का column नहीं है, clear, तो हमने drop कर गया, find,